कुछ दिन पहले में एक मूवी देखने किया, कबीर सीन और उस मूवी के स्टार्ट होने से पहले नेशनल एंथम बज़ा हमारा और हम लोग उसके रिस्पेक्ट के लिए उस टाइम पे खड़े हुए तो उस टाइम पे मेरे दिमाग में ये बात आई कि क्यो ना इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाया जाए और आपके साथ ये बात रखी जाए जो कई समय से मेरे दिमाग में चल रही है देखे, 2006 में ये केस पोट के पास गिया था और उस समय पोट ने ये फैसला किया था कि हर एक सिनमा घर में सिनमा हॉल में मूवी स्टार्ट होने से पहले नेशनल एंथम बजएगा और उसके रिस्पेक्ट के लिए हर कोई उस समय खड़ा होगा उसके बाद काफी सारे घटना इसको लेकर हमें देखने के लिए मिलती रही काफी जाधा हाणबूज के खड़ा नहीं होते थे तो उन लोग के साथ हाता पाई होती थी वह ज़ो ठीक था ख़िए कई पार ऐसा भी होता था कि कुछ लोग ऐसे सिनमा घर में पहुस्ते थे जो तो सही समय पे खड़े नहीं हो पाते थे या खड़े होने में असमर्थ थे तो उन लोग के साथ भी अबद्रता होती रही गलत फैमी की वज़े से या जो भी आप कहलें तो उसके बाद फिर से ये कोर्ट में केस गया और कोर्ट ने फैसला किया कि नहीं जो सिर्मा घर में है अब फिर से नेशनल एंथम के लिए जो ये केस गया तो आखिर में कोर्ट ने फैसला किया कि ये सिन्वा घर के उपर रहेगा कि वो मूवी से पहले नेशनल एंथम बजाना चाहता है तो बजा सकता है नहीं बजाना चाहता तो ना बजाए हो सकता है कि मेरी राय और आपकी राय अलग हो पर आप अगर पूरी बात को समझेंगे और सोचेंगे तो मैं आश्र करता हूँ कि आप मेरे से पूरी तरह से एगरी होंगे देखिए जो ये mandatory किया गया था पहले वो भी गलत था और अभी जो ये कहा गया है कि सिनमा घर के उपर है वो बजाना चाहे या ना बजाना चाहे वो भी मेरे साथ से गलत है देखिए जो national anthem है वो हम लोग का सम्मान है हम लोग के आजादी का प्रतीक है और उसे मेरे इसाब से हमेशा खुले अर्शमान के नीचे ही करना चाहिए चार दिवारी या बंद दिवारी के अंदर उसे नहीं किया जाता है पर फिर भी ये cinema घरों में हो रहा है और साथी साथ किस तरह की film उस टाइम पे चल रही है cinema घरमे जैसे कि मैंने आपको बताय कि मैं कभीडB Singh देखने गया था और उसे पहले नेशनल एंथम बज़ाए। वह सकता है और कोई adult film वहाँ पर चल रही हो और उसे पहले भी नेशनल एंथम बज़ाया जए। तो काफी कुछ रीजन के चलते मैं आपको कह रहा हूं कि नैशनल एंथम तो बिलकुल बजना ही नहीं चाहिए और बज़े भी तो ऐसी जगा पर बज़े जहां पर इसकी सक्त जरूरत है स्कूल टाइम पर हम लोग नैशनल एंथम के सम्मान के लिए हमेशा खड़े रहते थे नैशनल एंथम गाते थे मेरे इसाब से जो नैशनल एंथम है वो सरकारी दफ्कर में क्यों न बज़ा जाए कोट वहाँ पर क्यों नहीं इस तैसले को लाती है कि वहाँ पर mandatory हो कि नैशनल एंथम होना ही चाहिए अब है अपने उत्तरप्रदेश में सुना होगा यूपी में सुना होगा कि 9 बजे पहुचने का फर्मान सुना दिया गया है तब भी लोग वहाँ पर नहीं पहुच लें अपने सरकारी दफ्कर में और क्यों न वहां पर किया जाए कि नेशनल एंथम होना ही चाहिए जब भी आप अपनी कुर्सी संभालने से पहले आप वही नहीं पॉलिटीशन लोगों के लिए भी यह चीज जरूरी होना चाहिए उन्हें नेशनल एंथम गाने के साथ उसका सम्मान और वो क्यों जरूरी ह वो उन्हें याद दिलाया जाए और अपने कर्तब का सही पालन करना उन्हें शिखाया जाए और वहां पर अगर टाइम से आद्मी नहीं पॉसता है जैसे नौजी आगर नेशनल एंथम होना है वहां पर जो एप्सेंट रहता है तो उस पर करवाई करना है तो करे सरकार यह ज़्यादा बहतर रहेगा हमारे लिए और हमारे देश के लिए आपका क्या मानना है आपका क्या कहना है आप अपने विचार नीचे कमेंट में मेंशिन कर सकते हैं और साथ ही साथ इस वीडियो को शियर करने के साथ लाइक करिएगा अगर पसंद आया तो और साथ ही में आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बैल लेकान को जरूर दबाएगा इसी तरह से हम नएने वीडियो के साथ मिलते रहेंगे अब गुडबाई जै हिंद जै भारत